परिचाए राज, आज मैं तुम्हें अपना घर अपने लेफट आप की स्क्रीन पर दिखाऊंगा सैच, मैं देखना चाहूंगा मैं अपने घर का पता दे रहा हूँ अब मैं मानचित्र को तब तक बढ़ा करूँगा जब तक कि मेरा घर नहीं दिखाई देगा तुम से पूछना चाहता हूँ कि यह कैसे कारी करता है अपने घर से पूरी दुनिया में किसी भी जगा को देख पाणा कैसे संभव है यह विज्ञान और प्रद्दुकिकी के विकास के कारण ही संभव हो पाया है या उबग्रह संचार के सिध्धांद पर कारे करता है उबग्रह पृत्वी के आकड़ों को स्कैन करता है और नियमित समय अंत्राल पर इससे पृत्वी को प्रेशित करता है अब तुमें एक SMS मिला या संचार प्रणाली का एक अन्य उधारन है हम अपने देनी चीवन में असंचे विज्ञान अनुप्रयोगों का उप्योग करते हैं मुझे मेरा उत्तर मिल गया और मैं विज्ञान के बारे में और अधिक जानना चाता हूँ ठीक है आज हम विज्ञान और भातिक दुनिया के विशय में और अध्यान करेंगे उद्देशे इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे विज्ञान और भातिकी को परिभाशित करने में भातिकी के क्षेत्र और उस्सा को जानने में भातिकी की प्रद्योकिकी को समझने में भातिकी के समाज की बारे में जानने में प्रकृति में मूल भूत पलों का विशलेशन करने में बहुतिक नियों की प्रकृति के बारे में जानने में विज्यान विज्यान का अर्थ है जानना यह किसी समय में सावधानी पूर्वक, प्रेक्षणों और प्रयोगों द्वारा परिवेश के बारे में जानकारी प्राप्त करने का एक क्रम बढ़ तरीका है हम अपने दैनिक जीवन में विज्ञान का उपयोग करते हैं हम कार में यात्रा करते हैं, टेलिवीशन देखते हैं, मोबाइल का प्रयोग करते हैं और कई दैनिक कारे करते हैं यह केवल विज्ञान के कारण ही है भौतिकी क्या है प्रकृति और प्राकृतिक वहवार के अध्ययन को एक संगठित तरीके से विविद उपचीरशकों में विवस्थित करना भौतिकी कहलाता है इसकी कई शाखाएं हैं जिनके नाम हैं यांत्रकी, विद्यूत, चुंबकत्व, प्रकाशिकी, आधुनिक भौतिकी आदी 1900 से पहले की भौतिकी परंपरागत भौतिकी कहलाती है और 1900 से आगे भौतिकी को आधुनिक भौतिकी कहा जाता है विज्यानिक दृष्टिकों के चार आवश्यक खंड हैं जो इस प्रकार हैं एक, एक क्रमबध तरीके से प्रिक्षण, दो, परिकल्पना करना, तीन, परिकल्पना का विशलेशन करना, चार, प्रस्तावित सिधांत को संशोधित करना, या दृष्टिकों सदैव समस्याओं को विज्यानिक तरीके से हल करता है भौतकी काक्षेत्र एवं उस्सहा किसी व्यक्ति के चलने से लेकर हजारों किलोमीटर दूर संप्रेशन तक भौतकी का बहुत व्यापक्षेत्र है समानिता भौतकी को दो भागों में विभक्त किया गया है स्थूल दर्शिये स्थूल दर्शिये पैमाना लंबाई का वो पैमाना है जिस पर वस्तूओं या प्रक्रियाओं का आकार ऐसा होता है जो नगन आखों दौरा माप योग के और अवलोकन योग के होती हैं सूक्षम दर्शिये सूक्षम दर्शिये पैमाना आकार या लंबाई का वह पैमाना होता है जिसका उप्योग ऐसी वस्तूओं की व्याख्या करने के लिए किया जाता है जिन्हें नगन आखों दोरा आसानी से देखा नहीं जा सकता और जिन्हें स्पष्ट रूप से देखने के लिए किसी लेंस या सूक्ष्म दर्शी की जरूरत होती है भातिकी ब्रह्मान की पूर्ण समझ तक पहुंचने का प्रयास करती है ये ऐसे मूलकडों का पता लगाने की कोशिश करती है जो उन द्रव्य बलों का निर्मान करते हैं जो उर्जा के वेवहार और विविद रूपों को निर्देशित करते हैं भातिकी की प्रद्योगी की नाभिक और इसमें सन्निहित उर्जा का विचार हमें अपार उर्जा उत्पन करने में सक्षम बनाती है डिजिटल तक्नीक के अध्यान ने हमें एक कंप्यूटर बनाने में सक्षम बनाया जो कम समय में प्रक्रिया करता है करनाटक दोरा सैध्धांतिक चक्रिये उत्त क्रमणिये प्रक्रिया के विकास से हमें एक इंजन, रेफ्रिजरेटर, एर कंडीशनर आधी को समझने का मौका मिला। विद्ध चुमकत्व तरंगों और संचरन के अध्यन ने संचार प्रणाली को डिजाइन करने में हमारी साहता की। उब ग्रहों के प्रक्षेपन से हम संपदा के बारे में जानने के लिए प्रिछवी की पर्तों को समझने में समर्थ हुए और संचार सुविधाओं को उननत करने के अतिरिक्त अपने सौर परिवार से आगे जाने में सफल हुए। भौतकी का समाज भौतकी आधारित तकनीक के द्वारा हमारे समाज को बहुत अधिक लाब मिला है द्रिश्टी सुधार के लिए प्रयुक्ति लैंस, यादायात के तरीके, सस्ती संचार व्यवस्था, मौसब की भविश्यवानी ये सभी प्रगती के कुछ ऐसे आयाम हैं, जो भौतकी के कारण संभव हो पाएं हैं लेकिन साथ ही इसने विनाश के हतियार भी दिये हैं मिजाइल, परमाणू बम, हाइडूचन बम, सकिंड के एक भाग में ही अकलपनिये विनाश कर सकते हैं प्रकृती में मूलभूत बल, चार मूलभूत बल हैं जिनके नाम इस प्रकार हैं गुरुत्विये बल, विद्धुद चुमकिये बल, शक्ती शाली नाविकिये बल, दुर्बल नाविकिये बल गुरुत्विय बल रहमान में किनी भी दो वस्तों के बीच पाया जाता है। न्यूटन के अनुसार परस पर आकर्शन बल द्रव्यमानों के गुणनफल के अनुक्रम अनुपाती होता है। और बीच की दूरी के वर्ग विद्क्रम अनुपाती होता है। ये स्थूल तर्शिय स्थर पर एहम भुमी का निभाता है और सभी बलों में सबसे दुर्बल होता है। विद्ध चुमकिय बल आविशों के एक युग्म के मध्धे होता है। विद्ध और चुमकिय बल अलग-अलग नहीं होते। तुलना के लिए हम कह सकते हैं कि प्रोटानों के एक युग्म के मध्धे विद्ध बल उसी दूरी पर उनके बीच गुरुत्विय बल से दस की घात 36 गुना होता है। शक्तिशाली नाभिकिय बल प्रोटानों और निट्रानों को नाभिक में बाधे रखते हैं। यह सबसे शक्तिशाली बल होता है और प्रकृती में विद्ध चुम किये बल से सौ गुना होता है। दुर बल नाभिकिय बल कुछ अनियोनने क्रियाओं जैसे बीटा क्षय में पाय जाते हैं। और यह 10 की घात माइनस 15 मीटर की कोटी तक की दूरियों में पाया जाता है। भातिक नेमों की प्रकृति विभिन बलों शासित किसी भी भातिक वेवाहर में कुछ राशियाँ समय के साथ बदल सकती हैं। जबकि कुछ भातिक राशियां समय के साथ नियत रहती हैं। और दूसरी क्वांटम संख्याएं प्रहमाण में होने वाली घटनाओं को शासित करती हैं। उर्जा संदक्षन का नियम विविध रूपों में पाया जाता है। उधारण के लिए आइंस्टीन की द्रवेमान उर्जा तुलेता की अवधारणा और बंधन उर्जा के लिए उत्तरदाई द्रवेमान ख्षती ये पुष्टी करती है कि द्रवेमान उर्जा का एक अनिरूप है और संदक्षित रहता है। क्या आप जानते हैं? 1984 में लॉड केल्विन ने पूर्व अनुमान लगाया कि रेडियो का कोई भविश्य नहीं है। उन्होंने ये पूर्व अनुमान भी किया कि वायू से भारी उड़ने वाली मशीने असंभव हैं। आप्टिकल फाइबर का आविशकार 1966 में दो ब्रेटिश वेग्यानिकों चार्ल्स काव और जॉर्ज द्वारा किया गया, जो ब्रेटिश कंपनी स्टेंडर्ड टेली कम्यूनिकेशन के लिए कारे करते थे। परदे पर किसी प्रतिविम्ब का सबसे पहला प्रक्षेपन जर्मन पादरी ने किया था। मुकदमे के वर्षों बाद पेटेंट बेल को मिला। स्थूल दर्शिय पैमाना लंबाई का वह पैमाना है जिस पर वस्तूओं या प्रक्रियाओं का आकार ऐसा होता है जो नगन आखों द्वारा माप योग के और अवलोकन योग के होती हैं। सुक्ष्म दर्शिय पैमाना आकार या लंबाई का वह पैमाना होता है जिसका उप्योग ऐसी वस्तूओं की व्याख्या करने के लिए किया जाता है जिन्हें नगन आखों द्वारा आसानी से देखा नहीं जा सकता और जिन्हें स्पष्ट रूप से देखने के लिए किसी सुक्ष्म दर्शी की जरूरत होती है गुरुत्विय बल ब्रहमान में किनी भी दो वस्तूओं के बीच पाया जाता है विद्धुत्चुमकिय बल आवेशों के एक युग्म के मध्धे होता है शक्तिशाली नाभिकिय बल प्रोटानों और नूट्रानों को नाभिक में बा आए जाते हैं कुछ भौतिक राशियां समय के साथ नियत रहती है ये राशियां प्रकृति की संदक्षी राशियां है